जब भगवान आउला नोमी के दिन शिरी हरी नारायन आउले के ब्रच्छ की पत्तियों पर सयन करेंगे और भगवान शंकर उनका अनमोदन करेंगे तब शिरी हनमान जी महाराज उनसे दिन्ती करने के लिए पधाते। 33 कवटी देवता भगवान विष्णों जब सयन से उठते हैं देव सोनी एकादशी को जब भगवान उठेंगे नेतर खोलेंगे तो प्रथम दर्शन भगवान विष्णों श्रीमत भादवत का था इसकंद पुराण पदम पुराण अगनी पुराण जितने भी पुराण उठ सबसे पहलें कि हो अपनी देव सोनी एकादसी से सो कर, भगवान नेत्र खोलकर सबसे पहले किस का दर्शन कर लो किस पर भगवान नेत्र नहीं खोलते कब तक जब भगवान शंकर अपने ही मुख से भगवान श्री हरी का गुणदान नहीं गाता है अवला नोमी का आप लोग साधना करते होंगे जब कार्थिक के महिने में आवला नोमी का भृत आता है तो जो उपास नहीं भी रखते हों जो फूजन नहीं भी करते हों उनसे मेरा निवेदन है कि इसकंद पुराण में कार्थिके के पावन चरित्र में इसकंद पुराण में इस्पश्ट किया गया और कल्यान का कार्थिक खंड पढ़ियगा कभी योग लगे तो गिता प्रेश गौरतपुर का कार्थिक खंड पढ़िया अब पढ़ेंगे तो उसमें मिलेगा आपको कि आउला नुमी के दिन आउले के पेड़ के नीचे घी का दिया लगाकर मत्यान से पहले दोपहर के बारा बजे से पहले आउले के पेड़ के नीचे आउला नुमी के दिन कार्थिक के महिने में इसकंड पुरान करती है जो घी का दिया लगाकर पूजन करकर अपना पल्लू पसार कर आउले के ब्रच्च की डाली में से उस पे लगी हुई थोड़ी स चाल को अपनी अंगूठे और चीटी उंगली से अपने पल्लू में गिरा कर ले जाकर लाल कपड़े में हल्दी के साथ अपनी तिजोरी में अलमारी में रख लेता है उसके घर में कभी बरकत की कमी नहीं होती उसके घर में कभी संपदा की कमी नहीं होती उसके घर में धन वेभव सकता बढ़ती है बढ़ती है आउला नुमी की कथा में एक परसंग आता है आउला नुमी का पूजन आपको करना आता है ब्रत करने वाली माता में ब्रत करती है आउले के पेड़ के नीचे जाकर पूजन करना बोजन करना आउले का ब्रच की छाया में बेठना उस दिन किसी को अप्षब्द ना कहना आउले की पूजन करकर अपनी जोली को पसार कर चीटी उंगली और अंगूठे से आउले की छाल को थोड़ा सा पलू में गिरा लेना उस छाल को ले जाकर अपनी बरकत में, अपनी अलमारी में, अपनी तिजोरी में रग देना, यह आउला मुमी की पूजन का विधान है, समुपद आगे है, एक बहुत अच्छा समय, रात्री के नो बच के पंदरा मिनिट का एक समय होता है, जिस व्यक्ति का रोख, बिमारी समापत नहीं हो रही हो हॉस्पिटिल में पड़ा हुआ है, कोई बहुत भारी बिमारी में गरसी थे, छूटी नहीं पा रहा, तो रात्री को नो बच कर पंदरा मिनिट पर, किसी भी दिन, शंकर भगवान के शिविलिंग का, जो तुमारे घर में शंकर जी विराजमान हो, उसका, या शंकर जी के म विशे पूजन कर लेजिए, उसका नाम लेकर कर लो, जो रोक से गरसी थो, एक दिन, दो दिन, तीन दिन करोगे, वो हॉस्पिटिल से छुट्टी करके जाएगा, उसका रोक समाथ थो, आउले के ब्रक्च के नीचे, इसका पुराण में भी है, कार्तिक महिने में आउला न में पर लोग आउले के पेड़की पुझन करने जाते हैं, तो महा गोड़ भी करते हैं, बोलो हॉसे है की खला थे? हमा लोग टिफिन लेकर जाते थे पहले, भोजन करते थे आऊले के ब्रक्च के नीचे, भोजन करने पर संपधा पड़ती, आउला नूमी का दिन, कार्तिक प्धारे में पड़ती हाँ जगतभूर शंकर अचाच जी करह है मा तो कर्पा करते है मा पिस नहीं में ये मा पूर है दाना कफल दाना कैसे दूम है मा पूर्व में मान लो इसने जितने जनम लिये उस जनम में अगर कोई दान नहीं दिया तो आज आउला नूमी के दिन आज तो दान दिया लच्छमी जी बोलती है जो अभी करेगा इसका फ़ल तो बाद न मिलेगा जगद गुरु संकराचार जी करते है मा मैं आप से केवल इतना सा मांगना चाहता हूँ इस कली काल में आप मुझे वर दे दो कि एक दिन ऐसा हो आउला नूमी का जिस दिन जो ढिया जाता है उसका फल जीते ही मिल जाए बस इतनी कल्पाकड़ जगद गुरु संकराचार जी के शब्त देखे गवदान करा usका फल बाद मिलेगा आउला नूमी के दिन अगर आपने कुछ दान किया है उसका फल जगत गुरु संकरा चार जिमाता लक्षमी सकता आज की आज मिलना चाहिए उसका फल हमें इसी फ्रत्वी पर रहते रहते